नमस्कार, स्वागत है आप सभी का UPSSSC lekhpal bharti को लेकर के महत्वपूर्ण अपडेट है, रिजल्ट को लेकर के कोर्ट अपडेट, नई lekhpal भर्ती और ईडब्ल्यूएस के आरक्षण के प्रकरण में एक आरटीआई लगाया गया था, उसका भी रिप्लाई है। वीडियो को आप सभी पूरा कंप्लीट जरूर सुनिएगा। वीडियो को आप सभी प्लीज़ लाइक करके शेयर भी आप सभी कर सकते हैं और आगे की जो भी सही और ऑथेंटिक जानकारी होगी वही आप सभी को हमारे चैनल के माध्यम से समय समय पर मिलती रहेगी। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे। सबसे पहले यहाँ पर देख लीजिए, ईडब्ल्यूएस आरक्षण के संबंध में कई डाउट होते हैं आप सभी के मन में। पहला चीज़ तो ये है कि एक अप्रैल से सेशन देखा जाएगा, एक, एक अप्रैल को या उसके बाद का बना हुआ आपका प्रमाण पत्र और फॉर्म आवेदन की लास्ट डेट से पहले का होना चाहिए या फिर फॉर्म आवेदन की लास्ट डेट तक का होना चाहिए, तभी मान्य होगा। सेकेंड चीज़ यहाँ पर यह था कि जैसे आपने पीईटी में ईडब्ल्यूएस के लिए आपने यस किया था, फिर आपने जब lekhpal का फॉर्म भरा हो तो उसमें फिर आप मॉडिफाई ना कर पाए हो बाद में फॉर्म भरने के बाद, तो उसी को लेकर के यहाँ पर ये क्वेरीज थी और उसमें रिप्लाई आया हुआ है कि राजस्व lekhpal मुख्य परीक्षा में अभ्यर्थी को ईडब्ल्यूएस संबंधी विवरण अपने आवेदन पत्र को मॉडिफाई विकल्प की सहायता से दर्ज करने का प्रावधान किया गया था। प्रार्थी द्वारा मुख्य परीक्षा में ईडब्ल्यूएस श्रेणी के अंतर्गत यस विकल्प को सेलेक्ट किया गया है, तदुपरांत पुनः जानकारी भरने की आवश्यकता नहीं है। अगर आपने न बाद में मॉडिफाई किया हो तो भी आपको ईडब्ल्यूएस आरक्षण का लाभ मिलेगा। आज UP lekhpal, यूपी राजस्व lekhpal भर्ती के अभ्यर्थियों के द्वारा UPSSSC आयोग के माननीय सचिव सर से मुलाकात की गई, राजस्व राज्य मंत्री जी से मुलाकात की गई, विभाग में जाकर के जानकारी लेने का प्रयास किया गया, हर स्तर से प्रयास हुआ। सचिव सर ने काफ़ी समय भी दिया अभ्यर्थियों से और पूरी बातें उनसे हुई और जो कुछ भी जानकारी उनके द्वारा दी गई है कोर्ट प्रकरण को लेकर के, क्योंकि उन्होंने यही कहा कि जिनको भी लगता है कि हमारे साथ गलत हुआ है तो कोर्ट में जाते हैं और उसके बाद फिर हम पैरवी करवाते हैं। और इतना ही नहीं, उन्होंने ये भी कहा कि हम अपने स्तर से पूरी कोशिश कर रहे हैं। पहले एक दिव्यांग आरक्षण वाला मामला था, इसके बाद इलाहाबाद हाईकोर्ट में कई प्रश्नों का मामला था, आप देखेंगे भी हाल ही में आज का डिस्पोज ऑफ हुई। उसके बाद लखनऊ बेंच में कुल सात प्रश्न थे, पांच प्रश्नों को लेकर के अभी भी विवाद है, जिसमें जल्द आयोग की तरफ से पैरवी करते हुए उसमें जवाब लगाते हुए मैटर को जल्द निस्तारित करवाने की कोशिश होगी। अगर आप देखेंगे तो राजस्व राज्य मंत्री जी ने यही कहा कि आयोग के कार्य में हम कोई हस्तक्षेप नहीं कर सकते, बाकी कोई अगर ऐसा ऐसी कोई समस्या हो ग्राउंड स्तर पर तो हम उसके लिए कोशिश कर सकते हैं। विभाग से भी यही बोला गया कि आयोग से जैसे ही रिजल्ट जारी करके फाइनली डीबी आदि सब कुछ करा करके फाइनल रिजल्ट हमारे पास भेजेंगे, हम आगे की प्रोसेस बहुत जल्दी कराएंगे। यानी कुल मिलाकर के अभी आयोग से ही कार्य आपका होना है, जो कुछ भी आगे की प्रोसेस होनी है, डीबी के लिए रिजल्ट हो या फिर डीबी कराया जाना हो या फिर फाइनल मेरिट लिस्ट हो। इतना ही नहीं, सचिव सर ने यहाँ तक भी कहा कि आने वाले समय में चार हज़ार नई चकबंदी lekhpal की भी भर्ती आने वाली है और पेट दो हज़ार बाईस से ही भर्ती आनी चाहिए, अब पूरी उम्मीद है। वर्तमान में आयोग के सचिव अवनीश सक्सेना सर के द्वारा भर्तियों में काफ़ी तेज़ी आई है। अगर आप पहले से तुलना करेंगे तो काफ़ी तेज़ी आई है। इसके लिए भी अवनीश सक्सेना सर का बहुत बहुत धन्यवाद है सर का, और उन्होंने ये भी आश्वासन दिया कि आगे हम और भी अच्छा कार्य करेंगे। तो इससे कहीं ना कहीं आप सभी अभ्यर्थियों के लिए बहुत ही अच्छा एक सकारात्मक पक्ष आप मान सकते हैं। बाकी जो कोर्ट वाले प्रकरण होते हैं उसमें कोई कुछ नहीं कर सकता है। जब कोर्ट से मैटर डिस्पोज ऑफ होगा, कोर्ट से मैटर डिसाइड होगा, उसके बाद ही आगे भर्ती में प्रोसेस बढ़ाई जा सकती है। अभी देखिए दो मार्च को डेट लगी है, सेकेंड मार्च को डेट लगी है कोर्ट में, लखनऊ बेंच में सेवन डबल सिक्स थ्री वाले मामले में पांच प्रश्नों को लेकर के विवाद है। और इसके पहले तीन बार या चार बार शायद केस पास ओवर हो गया, डेट लगी है लेकिन सुनवाई नहीं हो पाई। तो उम्मीद है कि दो तारीख को यानी परसों की डेट में सुनवाई हो जाएगी। और सुनवाई अगर हो जाती है तो उसके बाद एक से दो डेट दो डेट में ये मैटर भी डिसाइड हो जाना है। और जैसे ही कोर्ट वाले मैटर ये जो जिस संशोधित आंसर की में जिस प्रश्न को लेकर के आपत्ति की गई है, जैसे ही ये मैटर डिसाइड हो जाता है उसके बाद फिर रिजल्ट तैयार करने में जितना भी समय लगे, तो अभी भी उम्मीद तो बहुत ज़्यादा है कि मार्च लास्ट तक मार्च लास्ट तक या फिर अप्रैल के स्टार्टिंग में आपका रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा माननीय आयोग की तरफ से। इतना ही नहीं, जो अभ्यर्थी नई lekhpal भर्ती के लिए वेट कर रहे हैं या फिर प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप तैयारी करते रहिए, नई lekhpal भर्ती भी शत प्रतिशत आएगी जब तक भी आए। इतना ही नहीं, UPSSSC से पीईटी 2022 के थ्रू कई भर्तियों के विज्ञापन आने हैं। एक वीडियो हमने सेपरेट इसी को लेकर के ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है दो दिन पहले का, आप चाहे तो जाकर के देख लीजिएगा, जिसमें वीडियो है, वीपीओ है, lekhpal हो गया आपका, स्टेनो हो गया आपका, agta असिस्टेंट accountant, आबकारी सिपाही का हो गया, एएसओ का हो गया, बहुत सारी भर्तियाँ हैं, lower पीसीएस का हो गया, कई भर्तियों के विज्ञापन आपको देखने को मिलेंगे। तो तैयारी आप सभी करते रहिए और आगे की जो भी जैसे भी सही और ऑथेंटिक जानकारी मिलेगी समय समय पर आप सभी को हमारे चैनल के माध्यम से सूचना दी जाएगी। धन्यवाद।